शब्द विचार की क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम हिंदी व्याकरण में पूर्व के वीडियो में हमने पढ़ा है वर्ण विचार, फिर हम पढ़ना पढ़ना शुरू किया हमने वर्ण शब्द विचार, और शब्द विचार के आधार पर हमने उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकार हमने पढ़ा, रचना के आधार पर शब्दों के प्रकार हमने पढ़ा, प्रयोग के आधार पर शब्दों के प्रकार। आज हम पढ़ेंगे अर्थ के आधार पर शब्दों के प्रकार। अर्थ आधारित शब्दों के भेद कितने हैं? तो हिंदी के जो व्याकरण हुए, व्याकरण का मतलब होता है जिनको व्याकरण का बहुत ज़्यादा विशद ज्ञान हो उनको व्याकरण कहा जाता है। ये वन वर्ड है, आया भी हुआ एग्जाम में। तो पूर्व की जो सामान्य हिंदी व्याकरण जो किताब है जो पहले चलती थी पाठ्यक्रम में, उसके अंतर्गत आठ बताए गए हैं, परंतु जो नवीन हिंदी व्याकरण जो वर्तमान में चल रहे हैं उसमें नौ बताए गए हैं। ठीक है, तो संशय की स्थिति हालांकि आठ ही सही माना जाता है, परंतु फिर भी आठ नहीं हो और विकल्प में नौ हो तो नौ सही माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो पहला है एकार्थी शब्द। क्या हो जाएगा? एकार्थी। दीर्घ संधि है इसमें, एक धनार्थी, यानी वे शब्द जिनका एक ही अर्थ निकलता हो, वे शब्द जिनका एक एक ही अर्थ निकलता हो उनको एकार्थी शब्द कहा जाता है। भाई अन्य अर्थ जिसमें किसी प्रकार का नहीं निकले उनको एकार्थी शब्द कहा जाता है। अर्थ आधारित जो शब्द भेद है वो कुल आठ हैं, वर्तमान में नौ माने जा रहे हैं। पहला है एकार्थी शब्द, दूसरा है अनेकार्थी शब्द, तीसरा है पर्यायवाची, चौथा है विलोम, पांचवा है समुच्चारित शब्द या युग्म शब्द जिसको बोलते हैं, छठा है शब्द समूह के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द जो होता है उसको, सातवां है समानार्थक प्रतीत होने वाले भिन्नार्थक शब्द। भिन्नार्थक शब्द ही बोलिए, मतलब दिखने में तो समान है पर वो उसके अर्थ भिन्न भिन्न निकल रहे हैं। सातवां आठवां है समूहवाची और नौवां है ध्वन्यार्थक ध्वन्यार्थात्मक शब्द। तो पहला हम पढ़ रहे हैं एकार्थी शब्द। एकार्थी का मतलब होगा ऐसे शब्द जिनका केवल और केवल एक ही अर्थ निकलता हो, उसके लिखे होने पर किसी अन्य अर्थ को नहीं माना जाता, केवल एक ही अर्थ निकले। जैसे मैंने लिख दिया धूप, अब धूप का आप धूप ही लिखेंगे, धूप का कुछ अन्य अर्थ नहीं निकल रहा है। जैसे हो गया दिन, तो दिन का दिन ही होगा, अन्य अर्थ नहीं निकलेगा। तो दोस्तों इन सभी को हम एकार्थी कहेंगे। ठीक है दोस्तों, अगली कड़ी में आता है नंबर दो पे, नंबर दो पे आ जाएगा दोस्तों अनेकार्थी शब्द, जिसके एकार्थी का विलोम भी हो जाएगा अनेकार्थी, जिसके अनेक अर्थ निकलते हों, दो या दो से अधिक अर्थ निकलते हो, उनको कहेंगे अनेकार्थी शब्द। तो ये डाटा आपको याद जरूर रखना है। अर्थ आधारित शब्दों के भेद है वो आठ या नौ माने जाएंगे। अनेकार्थी शब्द में हो जाएगा जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ निकलते हो उन्हें अनेकार्थी शब्द कहा जाता है। सीधी सी बात है, उन्हें अनेकार्थी शब्द कहेंगे। जैसे एक शब्द मैं ले देता हूं कर, कर का मतलब करना भी होता है और कर का मतलब किरण भी होता है, कर का मतलब टैक्स भी होता है। करना, किरण और टैक्स, ठीक है। तो इन शब्द तो एक था पर इसके अर्थ कितने निकल गए? तीन, इसलिए इसको अनेकार्थी माना जाएगा। जैसे शब्द मैं लिख रहा हूं सारंग, तो सारंग के बहुत सारे शब्द निकलते हैं। सारंग, सारंग, सारंग मैं चली, ठीक है। सारंग हिरण को भी कहते हैं, सारंग, अ, महिला को भी कहते हैं, सारंग एक राग भी होती है। तो अलग-अलग सारंग के अर्थ निकल रहे हैं। सारंग मोर को भी कहेंगे, तो ये सारंग है वो अनेकार्थी शब्द हो जाएगा। यानी कोई ऐसा शब्द जिसके लिखने से उसके अलग-अलग अर्थ निकलने लग जाए उसको सारंग कहेंगे। नहीं सॉरी, सारंग नहीं, उसको अनेकार्थी शब्द कहेंगे, ठीक है। जैसे कनक शब्द है, कनक का मतलब सोना भी होता है और कनक का मतलब धतूरा भी होता है। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिका है, जो खाए बोराई जग में जो पाए बोराई। ये यमक अलंकार का जो उदाहरण था वो वाला, ठीक है दोस्तों। तो उनको अनेकार्थी कहेंगे, ज़्यादा हार्ड ये वाला है नहीं। तीसरे नंबर पे आता है पर्यायवाची। पर्याय का मतलब तो वैसे कारण होता है और पर्यायवाची वाची शब्द। पर्यायवाची का मतलब होगा जिसका वे शब्द जिनका अर्थ समान होता है, जिसका अर्थ समान होगा। यहां पे तो होगा जिसका एक अर्थ निकलता हो, अनेकार्थी में होगा जिसके अलग अर्थ निकलते हो, और पर्यायवाची में होगा जिसका समान अर्थ निकलता हो या जिनका समान अर्थ होता है उनको पर्यायवाची कहेंगे। ठीक है दोस्तों। तो जैसे मैंने लिख दिया अमृत, तो इसमें आ गया सुधा आ गया, पीयूष आ गया, अमी आ गया, ठीक है। तो ये सभी इसके पर्याय हो जाएंगे क्योंकि इन सबके बीच में एक समानता है। अमृत कहते ही फिर सुधा या पीयूष अगर आपने बोला तो भी आपके दिमाग में एक ही आएगा कि पीयूष का अर्थ भी अमृत ही है, सुधा का अर्थ भी अमृत ही है, अमीय का अर्थ भी अमृत ही है, ठीक है। तो इन शब्दों के बीच में जब समानता आ गई तो समानता आने के कारण इनको पर्यायवाची कहा गया, ठीक है दोस्तों। ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। फिर आता है विलोम। वे शब्द जिनका विपरीत अर्थ निकलता हो उनको विलोम कहेंगे। उनको क्या कहेंगे दोस्तों? विलोम कहेंगे। मैं बिल्कुल जीरो से शुरू कर रहा हूं इन क्लासों को, बिल्कुल जीरो से, ताकि आपके लिए ये बिल बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सके। मेरा ये निजी विचार है, मौलिक विचार है, तो मैं आपके सामने साझा कर रहा हूँ। दोस्तों इसको मन लगा करके पढ़िएगा, सच में आपकी ये चीज़ें काम आएगी। और विलोम शब्द में एक दूसरे को विपरीत अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे दिन और आगे लिख दिया रात, तो दिन का उल्टा क्या होता है? रात होता है। अमीर का उल्टा क्या होता है? गरीब होता है। राजा का रंक होता है, राजा का रानी नहीं होगा, रानी तो फिर लिंग परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। तो इनको हम विलोम शब्दों के अंतर्गत डालेंगे, ठीक है। फिर आता है युग्म शब्द।
इन युग्म शब्दों को ही कहा जाता है सम उच्चारित। सम यानी बराबर, उच्चारित यानी बोलना, सम उच्चारित शब्द। ठीक है, युग्म शब्द का मतलब होता है जिनका उच्चारण समान प्रतीत होता है। उच्चारण तो कैसा होगा? समान प्रतीत, प्रतीत नहीं दिखना, जिनका उच्चारण तो समान प्रतीत होता है किंतु अर्थ बिल्कुल भिन्न होता है। इसका अर्थ क्या हो जाएगा? भिन्न, भिन्न यानी अलग। सम उच्चारित इसलिए तो कहा है इनको, कोष्टक में लिख देता हूं, इसके कोष्टक में नहीं, इसके आगे लिख देता हूं यहां, सम उच्चारित शब्द। ठीक है, यानी बोलने पर तो बिल्कुल ऐसे लगेंगे कि नजदीक में बिल्कुल एक जैसे ही है। ठीक है, कुछ कौमा मात्रा का इनमें फर्क होता है परंतु उसका अर्थ अलग-अलग निकलता है, उनको युग्म शब्द कहा जाता है अथवा सम उच्चारित शब्द कहा जाता है। ठीक है, सम यानी बराबर उच्चारित करना। जैसे एक शब्द आ गया आदि और एक शब्द है आदि, आदि आदि। ठीक है दोस्तों, बोलने में ज्यादा डिफरेंट नहीं आ रहा है, जहां पर हल्का सा ठहराव है आदि, है ना, हल्का सा भार दिया जा रहा है, पर यहां पे है आदि, मतलब इतना ही है, ज्यादा अंतर नहीं है। परंतु इन दोनों को देखें तो इस आदि का मतलब तो प्रारंभ हो जाएगा, आदिकाल से आ रही इस परंपरा को, तो वो वाला आदि यानी प्रारंभ, और इस आदि का मतलब हो जाएगा आदतन, जो किसी का आदि हो चुका है, जिसको किसी का, किसी की लत लग चुकी है, उसको आदि। जैसे एक शब्द और है दिन, दिन का मतलब तो दिवस हो जाएगा, डे हो जाएगा, भाई कौन सा दिन है। परंतु अगर ये आ जाता है दिन, तो इस दिन का मतलब हो जाएगा गरीब। जे रहीम पर, जे रहीम, जो रहीम पर हित करे ते बड़े लोग, ऐसे करके कुछ दोहा है, मुझे याद नहीं आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस दिन का मतलब दिवस हो जाएगा, इस दिन का मतलब गरीब। जो रहीम पर हित करे ते रहीम बड़े लोग, का सुदामा बापुर और कृष्ण मिताई जोग, इस प्रकार से हैं। तो दिन का मतलब यहाँ पे गरीब हो जाएगा। अब देखिए इसमें ज्यादा अंतर नहीं है, दिन का मतलब दिवस है, ये केवल एक मात्रा के आधार पर दोनों के अर्थ अलग-अलग निकल चुके, निकल गए, इसीलिए इनको युग्म शब्द कहा जाता है या फिर समुच्चारित शब्द कहा जाता है। पूरे विश्व के उदाहरण तो हम बोर्ड पे नहीं ला सकते हैं ना, केवल बोर्ड पे समझाया जाता है कि इस तरह से, तो वो चीज़ें आपको याद करनी है, सभी उदाहरण बोर्ड पे लाना मुमकिन नहीं है। फिर है दोस्तों शब्द समूह के लिए एक शब्द, शब्द समूह के लिए, समूह के लिए एक शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है दोस्तों, जैसे कोई बड़ा वाक्य लिखा हुआ है, शब्द समूह लिखा हुआ, उसके लिए हम किसी वन वर्ड को यूज कर रहे हैं तो उनको भी अर्थ आधारित भेद माना जाता है। जैसे सब जो पहली बार प्रथम दृष्टया रचना की दृष्टि के समान प्रतीत होते हैं एवं अर्थ की दृष्टि से बहुत समीप होते हैं। सॉरी, जब किसी वाक्य, वाक्यांश या समूह का तात्पर्य एक शब्द द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है, वह एक शब्द में उस वाक्यांश का अर्थ निहित हो, मतलब एक ही शब्द में पूरे वाक्य का अर्थ निहित हो। ठीक है, कोई वाक्यांश लिखा हुआ है और एक शब्द से आपको पता चल जाए कि इसका मतलब क्या है, उनको कहा जाता है शब्द समूह के लिए एक शब्द। ठीक है, और ये अर्थ आधारित शब्दों का प्रकार है। ठीक है, जैसे आ गया एग्जाम्पल दिखा रहा हूं, अगम्य। अब ये लिखते ही आपके दिमाग में आ गया जहां पहुंचना संभव नहीं हो उसको अगम्य कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, उसको क्या कहा जाता है? अगम्य। जहां पहुंचना संभव नहीं हो उसको अगम्य कहेंगे। तो यानी एक शब्द लिखा था और उस एक शब्द के आधार पर एक पूरे वाक्यांश का निचोड़ आपको समझ में आ गया, या फिर पूरा वाक्यांश लिखा हुआ था और उसका आपने एक ही शब्द में लिख दिया अगम्य, तो कहने का मतलब पूरे वाक्यांश का जो सार है आपको एक लाइन में समझ में आ गया। तो उसको एक शब्द के लिए, एक शब्द समूह के लिए एक शब्द कहा जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे आ गया अटल, जो अपनी बात से टले नहीं उसको अटल कहते हैं। ठीक है, और इसी नाम से भारत के एक प्रधानमंत्री हुए जिनका नाम था श्री अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है दोस्तों, अगला है बिंदु, वो हो जाएगा समानार्थक प्रतीक होने वाले भिन्नार्थक शब्द। समानार्थक, समान अर्थ देने वाले, समानार्थक प्रतीत होने वाले, प्रतीत होने वाले भिन्नार्थक शब्द, बिल्कुल भिन्न अर्थ देते हो ऐसे भिन्नार्थक, भिन्नार्थक शब्द। ठीक है दोस्तों, तो इसको देखते हैं कि समान अर्थ देने वाले, यानी पहली बार देखने पे उनका अर्थ है वो समान प्रतीत होता है, परंतु अर्थ की दृष्टि से भी बहुत समीप होता है, समान भी दिखेगा, अर्थ के हिसाब से भी नजदीक से भी दिखेगा, लेकिन उनका बहुत सूक्ष्म अंतर होता है, बिल्कुल बारीकी से। समानार्थक यानी समान अर्थ देने वाले, भिन्नार्थक यानी भिन्न अर्थ देने वाले शब्द, यानी उच्चारित करने पर भी अलग होंगे परंतु अर्थ के हिसाब से बिल्कुल नजदीक से दिखेंगे और उनके बीच में बहुत ही सूक्ष्म अंतर होगा। अर्थ भी उनका निकलेगा तो पास पास का, पर उनके बीच में भेद है वो बहुत ही बारीकी सा होगा। जैसे एक शब्द आ गया अस्त्र, ये यार काफ़ी बार आता है अस्त्र और शस्त्र, और काफ़ी बार भूल भी जाते हैं, ठीक है। अस्त्र, अस्त्र का मतलब होता है फेंक कर जिस पे वार किया जाए। जैसे आपने तीर छोड़ दिया, तीर को फेंका जाता है, अस्त्र है, ठीक है। और शस्त्र का मतलब हो जाएगा दोस्तों जिन हथियारों का प्रयोग हाथ में रख करके किया जाता है, जिन हथियारों का प्रयोग कैसे किया जाता है, हाथ में रखकर। जैसे आ जाएगा बंदूक, तलवार, लाठी, ठीक है। अब आप कहेंगे बंदूक तो इसमें आएगा, अस्त्र में आएगा, क्योंकि फेंक के वार किया जाता है। नहीं, बंदूक थोड़ी फेंकते पीछे, बंदूक की गोली जाती है। है बात समझ में? यानी इसको याद रखने का एक तरीका है कि शस्त्र को हमेशा पास में रखा जाता है, है ना, शस्त्र पास में रखना चाहिए, बड़े बुढ़े कहते हैं। तो शस्त्र में हो जाएगा जैसे चाकू हो जाएगा, चाकू को आप पास में रखेंगे, तलवार को आप पास में रखेंगे, तलवार फेंकी थोड़ी जाती है, ठीक है। परंतु अस्त्र में जिनको फेंका जाता है, जैसे तीर हो गया, हालांकि भाला भी पास में रखा जाता है, पर भाले को आप फेंक सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके अंतर्गत आ जाएंगे। अब देखिए बिल्कुल नजदीक से अस्त्र और शस्त्र, अर्थ भी बिल्कुल नजदीक से हथियारों के नाम है, पर अंतर है बिल्कुल बारीकी सा है, वो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगला है समूहवाची शब्द, आठवें नंबर पे कौन सा है दोस्तों? समूहवासी, समूह का जहां पे वाचन करें, समूहवाची शब्द भी इसके अंतर्गत आएंगे। समूहवाची का मतलब हो जाएगा एक ऐसे समूह का प्रतिनिधित्व करते हैं या सामूहिक वस्तुओं का जहां अर्थ प्रकट होता है, किसी एक शब्द से पूरे सामूहिक एक ग्रुप का जहां अर्थ प्रकट होगा उनको हम समूहवाची शब्द कहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो जैसे यहां आ गया गुच्छा, ये लिख दिया मैंने, गुस्सा नहीं लिखा है, गुच्छा। तो आपके लिखते ही आपके दिमाग में आ जाएगा चाबियों का गुस्सा हो गया या अंगूरों का गुस्सा हो गया, तो एक पूरे समूह का प्रतिनिधित्व किया वो आपके दिमाग में आ गया। तो इसके लिखते ही आपके समझ में आ गया कि इस किसी समूह की बात कर रहे हैं। जैसे आ गया गट्ठर, तो किसी लकड़ियों का गट्ठर हो गया, पुस्तकों का गट्ठर हो गया पूरा का पूरा, तो उनको एक शब्द से पूरे समूह का जहाँ पे पता लगे उनको समूहवाची शब्द कहते हैं। ये भी अर्थ आधारित शब्दों का एक भेद है। और अन्य जो मानते भी हैं और नहीं भी मानते हैं वो है ध्वन्यार्थक शब्द। ध्वन्यार्थक, ध्वनि का अर्थ देने वाले शब्द, ठीक है दोस्तों। यानी ऐसे शब्द जिनका अर्थ ध्वनि पर निर्भर करता है उनको ध्वन्यार्थक शब्द कहा जाता है। जैसे पशुओं की बोलियां, जैसे आप मैंने यहाँ पे लिख दिया दहाड़ना, अब सिर्फ इतना लिखा है दहाड़ना, तो दहाड़ते ही आपको समझ में आ जाएगा कि दहाड़ा शेर जाता है। मैं बोलूँ कुत्ता दहाड़ता है तो आपके दिमाग में बिल्कुल सही सेट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि कुत्ता हमेशा भौंकता है, ठीक है। रेंगना, तो गधा हमेशा रेंगता है। तो ऐसे शब्द जिनके बोलने मात्र से आपके समझ में आ जाए तो उसको ध्वन्यार्थक शब्द कहा जाता है। जैसे फुफकारना, सांप फुफकारता है। जैसे चेचाना, यानी चिड़िया करती हैं, यानी गुटरगू करना तो कबूतर करता है, ठीक है, गरजता बादल है। तो इस प्रकार के शब्दों से आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाए तो वो ध्वन्यात्मक शब्द कहे जाते हैं। अर्थ के आधारित पुनः एक बार देख सकते हैं, अर्थ आधारित शब्दों के भेद कुल आठ होते हैं, परंतु विकल्प में अगर नौ भी आता है तो संशय की स्थिति है। आप आठ या नौ दोनों में से चुन सकते हैं, आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। परंतु केवल और केवल वहां पर आठ ही है, नौ है ही नहीं, तो आपको आठ करना है, या फिर आठ नहीं है नौ ही है तो नौ करना है, दोनों है तो आप नौ कर दीजिए, क्योंकि वर्तमान की किताब में नौ लिखा हुआ है तो आपका प्रश्न सही होगा। तो वो जो भेद है, पहला है एकार्थी शब्द, दूसरा है अनेकार्थी शब्द, तीसरा है पर्यायवाची शब्द, चौथा है विलोम शब्द, पांचवा है युग्म शब्द, छठा है शब्द समूह के लिए एक शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द, सातवां है समानार्थक प्रतीत होने वाले भिन्नार्थक शब्द, आठवां है समूहवाची शब्द और नौवां है ध्वन्यार्थ ध्वन्यार्थक शब्द। ठीक है, ये दोस्तों है, आप इनको अपने नोट्स बुक में लिख सकते हैं, क्योंकि इनमें से हो सकता है विकल्प को एक आधा चेंज करके आपसे पूछ लें, निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप जरूर लिखिएगा। वीडियो किस प्रकार से लगा आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए और अपने दोस्तों तक ये साझा जरूर कीजिए। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए ये वीडियो मुझे उम्मीद है कि बहुत ही सफल और कारगर साबित होगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी। फिलहाल मैं Bharat Korana आप सभी से लेता हूँ विदा। शुक्रिया, शबा खैर।